हलो मिना नीशेंस और आज मुझे बताते हुए यह बहुत ही ज़्यादा खुशी हो रही है कि मिनी मलेशिया के लोड आउट अफडेट यानि कि 0.2.1 के लिए मैं लेकर आ चुका हूँ नियू अवतार्स प्लस मैप्स का मॉड जिसमें आप लोगों को सभी अवतार्स एक HD quality में मिलने वाले हैं जो आप लोगों को mini clip version में मिलते थे अब वो आप लोग क्लासिक में खेल सकते हो और इसी के साथ-साथ मेरे बनाय हुए map जिसका नाम था monster map उसको मैंने एक upgraded version दिया है जिसको मैंने नाम दिया है mutant monster जो कि आप लोगों को इस board में मिलने वाला है इसी के साथ-साथ जो हमारे पहले से ही maps थे जैसे कि हमारा catacomb, crossfire और इसी तरह के bottleneck subdivision उन सभी web में आप लोग स्नाइपर lobby, SG lobby की तरह खेल सकते हो जो कि एक बहुत ही ज़ादा कमाल की बात है लेकिन इसी के साथ-साथ मैं आप लोगों को ये भी बताना चाहता हूँ कि आज जो आप लोगी वीडियो देख रहे हो ये हमारे चैनल की 99th वीडियो है और खुशी की बात तो ये है कि हम लोग 500 subscribers के काफी ज्यादा close है और इसलिए मैं अपनी 100th वीडियो को अपने 500 subscribers celebration की तोर पर बनाने वाला हूँ जिसके लिए आप लोगों को कुछ इंतजार करना पड़ेगा कुछ दिनों का क्योंकि उसको बनाने में मुझे थोड़ा time लगेगा और वो idea सच में काफी ज्यादा unique है और definitely आप लोग उसे जरूर enjoy करोगे तो मैंने और rhythmda2 ने मिलकर इस mod को तयार कराए दरसल rhythmda2 ने पूरे अवतार्स का section समाला और मैंने पूरे maps का और team में काम करने के बावजूद भी हमें इस mod को बनाने में पूरे दो दिन लग गए और आप लोग डेफिनेटली एक बार rhythmda2 के चैनल को जरूर विजट करना तो मैं आप लोगों को दिखाता हूँ हमारी कौन-कौन से अवतार्स एड़ हुए है और especially मुझे ये Deadpool का अवतार काफी जादा पसंद आया है और आप लोगों को जो भी mini clip के अवतार्स थे वो सारे आप लोगों को मिल जाएंगे फिर चाहें वो आप लोगों को premium ही क्यों ना हो वो भी आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे girl वाला iron man का cut up बाहु बली एंड हमारा ये जो गेमान्जो का होता है और आप लोग इसमें iron man के पूरी के पूरे outfit को customize भी कर सकते हो जैसा कि आप यहाँ देख सकते हो मैं उसके chest को उसके pants को और उसके belt को भी customize कर सकता हूँ और इसमें especially आप लोगों को एक goggles मिलेंगे जो कि आप लोग उसको edit कर सकते हो तो अब आप लोग इसको download करने के बाद अवतार section को अच्छे से explore करना और अपने मन मुताविक अपने अवतार को build up करना सो मैं आप अपर अब जितने भी maps से उन सभी की specialty बारी बारी से बताने वाला हूँ कि जब आप game खिलो तो आप लोगों को किसी भी तरह की problem ना है तो outpost में आप लोगों को 3 guns मिलेंगी shotgun, sniper and rocket launcher ये तीनों दर असल मिले shots के लिए gun है और इन तीनों से आप लोग मिले shots काफी अच्छे से कर सकते हो ये दर असल काफी ज़ादा अच्छी होगी जो लोग मिले shots सीखना चाहरे है और जो sniper lobby की तरह इस्तिमाल करना चाहते है वो भी इसका इस्तिमाल कर सकते है अगर आप लोगों को एक specific map की details चाहिए तो मैंने comment एक pin करके रखी है जिसमें आप लोग time stamps को click करके अपने मन मुताबिक maps के बारे में details ले सकते हो तो अभी जो मैं आप लोगों को map दिखाने जा रहा हूँ वो है मेरा बना हुआ monster map लेकिन ये upgraded version नहीं है upgraded version मैं इसके बात दिखाने वाला हूँ यहाँ पर मैं होने वाला हूँ spawn अपने premium avatar जिसका नाम है Deadpool और मुझे जरसल Deadpool से हमेशा game glance की याद आ जाती है hope करता हूँ कि वो भी DA2 में वापस आए और especially मैं बहुत ज़्यादा खुश होँगा और यहाँ पर मेरे पास एक long range की gun हो चुकी और आप लोग यहाँ पर देख सकते हो अब इसमें changes यह हुए है कि मैंने इसमें पेण पौदो यानि के हरियाली से भर दिया है थोड़ा सा अगर आप लोग गौर से देखोगे तो मैंने weapon spawn system को ठीक करा है और सबसे अच्छी बात तो यह है कि आप इस map में CTF भी खेल सकते हो दरसल आप सभी maps में CTF खेल चकते हो जो भी इस mod में आप लोगों को दिखेंगे सो अब मैं आप लोगों को दिखाता हूँ इसका mutant version यानि mutant monster map सो या यह है अपना mutant monster map जो कि आप लोग खेल सकते हो undermine के map को select करके अब इसमें changes कुछ ऐसे हुए हैं जो कि आप लोगों को शायदी ना पता चले अब इसमें आप लोगों को यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने कुछ rooms टाइप के बनाए है और अगर आप यहाँ से नीचे जाओगे तो आप लोगों को एक ऐसी जगे मिलेगी जहाँ पर आप लोग एक और गन को explore कर सकते हो यहाँ पर भी आप लोगों को कुछ गन spawn होगी और even अवतार spawn होगे और मैं तो इंतजार कर रहा हूँ कि कौन इस मैप को खेल कर gameplay अपलोड करने बाला है क्या आप लोगों करोगे एक चीज देखना यह launcher गया एक मिनेट मैं थ्रो करता हूँ हाँ यह launcher गया सीधा तो यह कुछ ट्रिक्स होती है जो कि आप लोगों को long range की gun है of course launcher है तो वो दूर तक जाना चाहिए तो यह सारी चीज़ों को ध्यान में रखकर मैंने इस map को develop कर दिया है तो अब आप लोग जब भी sniper या फिर launcher fire करोगे तो वो बिना किसी obstacle को तकराए एक straight line path को follow कर सकता है और यही चीज़े हैं जो कि इस map को काफी ज़ादा मज़ेदार बनाती है तो अब मैं फटा-फट आगे कुछ maps के specifications भी पता देता हूँ let me open it या आप लोगों को subdivision और bottleneck map में sniper, shotgun and rocket launcher ये तीनों guns की lobbies आप लोगो इसमें खेल सकते हो और आप लोग इसमें simply host करके अपने बाकी players के साथ भी खेल सकते हो और अभी मैं आप लोगों को बताता हूँ कि no escape में कोई भी changes नहीं हुए है और so long में आप लोगों को जो changes हुए है वो देखकर आप लोगों को सच में काफी ज़ादा मजा आने वाला है so long map अब बन चुका है हमारा बरफीला map यानि कि हमारा snow blind जो कोई काफी ज़ादा underrated map था अब आप लोग उसको so long में with boost के साथ खेल सकते हो और हाँ एक चीज में बताना भूल गया कि आप इन maps को V4 और MMC दोनों के लिए खेल सकते हो और V4 और MMC दोनों का ही download link आप लोगों को description में मिल जाएगा बात करूं Lunarcy, Icebox और Snowblind की तो इन तीनों maps में कोई भी changes नहीं हुए है हाँ आप लोगों को V4 में changes इन maps में देखने को मिल सकते हैं और सबसे जरूरी बात आप इन mod को उनी के साथ खेलना जिनके बास हमारा बनाय हुआ mod है अगर आप ऐसा नहीं करते हो तो आप लोगों को vault list देखने को मिलेगा आप एक काम कर सकते हो आप हमारे बनाय हुए mod को उन लोगों के साथ share कर सकते हो जिनके साथ भी आप लोगों को खेलना है Cliff Anger map में कोई भी changes नहीं हुए हैं इसको पिछली बार एक problem थी जो कि यह थी कि इसका spawn point सिर्फ और सिर्फ एक था जिसका मतलब है कि spawn camp हो रहे थे जिसको मैंने काफी जादा अच्छे से replace कर दिया है और अब यह काफी जादा smoothly work कर रहा है तो यहां पर आप लोगों के लिए शायद ही नया हो कई लोगों ने इसको खेला भी होगा और मज़े की बात तो यह है कि अब आप इसे V4 और MMC दोनों में ही खेल सकते हो with new outfits तो जैसा कि मैंने बताया आप लोगों को cliffhanger map में कोई भी changes देखने को नहीं मिलेंगे लेकिन crossfire में एक बहुत बड़ा change मैंने करा है एक नई गन को introduce कर दिया है अब नई तो नहीं है लेकिन इस map के लिए नई है जिसका नाम है saw gun तो यहाँ पर आप लोगों को saw gun देखने को मिलेगी और एक उपर की तरफ यानि map के टॉप पर और इसी के एक parallel में this side तो आप लोग cutter को इस तरह से इस्तिमाल कर सकते हो तो वो surprise क्या है वो तो आप लोगों को अगली वीडियो में पता चलने वाला है और अब मैं आप लोगों को दिखाता हूँ हमारा आखरी मैप जो की है mutant monster जो की मैंने आप लोगों को पहले दिखा दिया था लेकिन एक चीज़ बताना बूल गया कि अंडर्माइंड मैप के साथ उसे रिप्लेस करा गया है और इसमें भी हर्याली आप लोगों को देखने को मिलेगी जिसका मतलब है कि पेड़ पौध है सो या इस वीडियो में इतना ही होप करता हूँ कि आप लोगों को ये वीडियो काफी ज़्यादा पसंद आएगी और अब आप लोग MMC में जाकर काफी अच्छे से enjoy कर सकते हो but make sure to make only a custom room with a lock and हो सके तो आप लोग custom room का name इस तरह से देना ताकि लोगों को पता चल जाए कि हाँ इस lobby में mod installed है तो वो लोग जिनको mod खेलना होगा सिर्फ वही लोग इसमें आएंगे तो या आप लोगों को अगर मेरे साथ खेलना है मेरे से बात करनी है तो डिस्कॉर्ट सोरो जॉइन कर लो link description में है मैं भी लोग आपको इसकी नेक्स वीडियो में तब तक ले स्टे आउसम गाइस बाबाई